अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और तमाम परेशानियों से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसा कि आपने वीडियो के टाइटल से देखा, मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी अपनी wristwatchcollection और इसको मैं किस तरह से स्टाइल करती हूँ डिफरेंट ब्रेसलेट्स के साथ, चाहे वो चेन ब्रेसलेट्स हों या बैंगल ब्रेसलेट्स हों, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। जो मैं आपको सबसे पहले अपनी रिस्ट वॉच दिखाने लगी हूँ, ये कॉपर कलर में है और जो इसका स्ट्रैप है ये मेटल का बना हुआ है और बहुत ही अच्छी और फाइन क्वालिटी में बना हुआ है और इसका जो डायल है वो ग्लास का बना हुआ है। ये पहनी हुई बहुत ज़्यादा एलिगेंट और डिसेंट लगती है। और लुक नंबर वन में मैं इसको स्टाइल कर रही हूँ इस चेन ब्रेसलेट के साथ, जो कि एक हैंगिंग चेन ब्रेसलेट है जिसके ऊपर ये पर्ल्स और फ्लावर और छोटे छोटे आईफिल टावर्स लगे हुए हैं। और मज़े की बात, मेरे पास इसके साथ की मैचिंग रिंग भी थी जो कि इसके साथ परफेक्टली मैच होती है और ये पहनने से इसकी लुक और भी ज़्यादा स्टाइलिश लगती है। इसको casually और फॉर्मली दोनों तरह से पहना जा सकता है। इसके बाद सेम वॉच को मैं स्टाइल करूंगी लुक नंबर टू के साथ और लुक नंबर टू में मैं इसको पेयर करूंगी इस बैंगल ब्रेसलेट के साथ और ये पहनी हुई बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी और स्मार्ट लुक दे रही थी और ये formal वेयर के लिए बहुत आइडियल कॉम्बिनेशन लगता है। इसके बाद जो मैं आपके साथ अपनी नेक्स्ट वॉच शेयर करने लगी हूँ, ये एक formal वॉच है जिसके डायल की बाउंड्री पे छोटे छोटे स्टोन्स लगे हुए हैं, जबकि इसका स्ट्रैप एक एनिमल प्रिंटेड स्ट्रैप है जो कि गोल्डन और ब्लैक कलर में है। इसकी फर्स्ट लुक में मैं इसको स्टाइल करूंगी इस बैंगल ब्रेसलेट के साथ, जो कि फुली एक कटवर्क स्टाइल में बनी हुई है और इसके फ्रंट पे उसी तरह से स्टोन्स लगे हुए हैं जैसे डायल्स पे लगे हुए हैं, जिसकी वजह से इसका कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब सेम वॉच की लुक नंबर टू में मैं इसको स्टाइल करूंगी इस स्ट्रेचेबल गोल्डन ब्रेसलेट के साथ, जिसके ऊपर ये पर्ल्स लगे हुए हैं और ये गोल्डन कलर के पर्ल्स हैं जिसमें से कुछ डल और कुछ डार्क हैं। इन पर्ल्स के दरमियान छोटे छोटे रिंग्स में स्टोन्स लगे हुए हैं जो कि इस डायल से बहुत परफेक्टली मैच करते हैं और ये बहुत ज़्यादा स्टाइलिश लगती है, स्पेशली formal आउटफिट्स के साथ। इसके बाद जो मैं आपके साथ नेक्स्ट वॉच शेयर करने लगी हूँ वो एक सिल्वर कलर की वॉच है और ये बहुत ज़्यादा एक डेलिकेट सी वॉच है क्योंकि जो इसका स्ट्रैप है वो सारा स्टोन्स के साथ बना हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इस वॉच की मुझे सबसे ज़्यादा जो अच्छी बात लगती है वो इसके ये डबल लॉक हैं, जिसमें से मैंने अभी आपको एक खोल के दिखाया है।
क्योंकि इस वॉच के ऊपर बहुत ज़्यादा स्टोन्स लगे हुए हैं, इसलिए मैंने इसको पेयर किया है एक सिंपल चेन ब्रेसलेट के साथ और इसके साथ इसका पेयर बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वॉच आपके साथ शेयर करने लगी हूँ वो अगेन सिल्वर कलर में है। ये एक ब्रांडेड वॉच है और इसका भी डायल जो है वो छोटे छोटे स्टोन से बना हुआ है, जबकि इसका स्टैप जो है वो स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। और ये जो स्टेप है ये एक चेन स्टाइल स्टेप है और इसको मैंने पेयर किया है एक बैंगल ब्रेसलेट के साथ, जिसके साथ इसकी लुक और भी ज़्यादा एलिगेंट लग रही है क्योंकि डायल के स्टोन्स और ब्रेसलेट के स्टोन्स का साइज़ ऑलमोस्ट सेम है। अब सेम वॉच को मैं स्टाइल करूँगी सेकंड ब्रेसलेट के साथ और ये भी एक बैंगल ब्रेसलेट है जो कि वाइट और ब्लू कलर के स्टोन्स के साथ बनी हुई है। इसके साथ ये मैचिंग रिंग भी है। एक्चुअली ये ब्रेसलेट और रिंग का सेट था जो मैं इसके साथ कंबाइन करके पहनती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है। और जो नेक्स्ट वॉच मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ ये भी मेरी one of the most favourite watches में से है जो कि रोज़ गोल्ड कलर में है और जो स्टेप के अंदर कलर है वो पाउडर पिंक कलर है। और इसको मैंने स्टाइल किया है इस चेन ब्रेसलेट के साथ और ये ब्रेसलेट इसके साथ ऐसे लगता है जैसे इसके साथ ही आई है, लेकिन ये इसके साथ की नहीं है, ये मैंने सेपरेट बाय की थी। और इसके कलर्स और स्टोन्स और सब चीज़ें जो हैं वो इस वॉच के साथ बहुत ज़्यादा परफेक्टली मैच कर रही हैं। इसके बाद इसी वॉच की लुक नंबर टू मैं आपको दिखाती हूँ जो कि मैंने इस ब्रेसलेट के साथ मैच की है। ये भी एक चेन ब्रेसलेट है और ये भी इसके साथ बहुत परफेक्टली मैच करती है और ये वॉच के साथ इसको पहनी हुई बहुत अच्छी और स्मार्ट लुक देती है। वैसे भी मुझे ये ब्रेसलेट बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये बहुत अच्छी फ़ाइन क्वालिटी में बनी हुई है। इसके बाद जो मैं आपके साथ वॉच शेयर करने लगी हूँ ये एक casual वॉच है और इसको मैं डेली यू बेसिस पे यूज़ करती हूँ, लेकिन ये इतनी अच्छी क्वालिटी की वॉच है, इसको मैंने बहुत ज़्यादा रफ़ एंड टफ़ यूज़ किया है और ये ऑलमोस्ट मेरे पास थ्री इयर्स से है, लेकिन ये आज तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। इवन इसका सेल भी वीक नहीं हुआ और जो इसका स्टैप है और डायल, इन दोनों के कलर्स भी बिल्कुल चेंज नहीं हुए, ये वैसे के वैसे हैं जैसे मैंने डे वन में ख़रीदी थी। वैसे भी ये कलर ऐसा है जो काफ़ी ज़्यादा ड्रेसेस के साथ मैच कर जाता है और ज़्यादातर मैं इस वॉच को ऐसे ही पहन लेती हूँ क्योंकि ये ऐसे भी पहनी हुई बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन मैं आपको इसको भी स्टाइल करके दिखाऊंगी। इसकी जो लुक नंबर वन मैंने क्रिएट की है वो इस चेन ब्रेसलेट के साथ की है जिसके सेंटर में ए लिखा हुआ है और साथ में स्टोन्स लगे हुए हैं और ये इसके साथ बहुत अच्छी और एलिगेंट लुक दे रही थी। अब सेम वॉच को मैंने लुक नंबर टू में स्टाइल किया है जिसको मैंने एक बैंगल के साथ स्टाइल किया है जो कि स्टोन्स वाली है और इसके साथ ये एक formal लुक दे रही है।
इसके बाद इस वॉच का जो मैंने थर्ड लुक दी है वो अगेन एक चेन ब्रेसलेट के साथ दी है और इसके ऊपर एक इन्फिनिटी का साइन बना हुआ है, साथ में दो छोटे छोटे बर्ड्स जो हैं वो हैंग हुए हुए हैं। इसके साथ इसकी लुक बहुत ज़्यादा डिसेंट लग रही थी। अब जो मैं आपके साथ वॉच शेयर करने लगी हूँ ये मेरी सबसे फेवरेट वॉच है और ये मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि ये मेरी मॉम ने गिफ़्ट की थी मुझे मेरी शादी पे और बहुत सारी दुआओं के साथ गिफ़्ट की थी और उन कीमती दुआओं का नेमुल बदल कुछ भी नहीं हो सकता। अल्लाह ताला हम सब की माओं को ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती दे, आमीन सुम्मा आमीन, और हमेशा हमारे सरों पे सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वॉच की डिटेलिंग। ये एक ब्रांडेड गोल्ड वॉच है और जो इसका डायल है उसके अंदर डायमंड्स लगे हुए हैं और इसको मैं ज़्यादातर ऐसे ही पहनती हूँ, इसके साथ कोई एडिशनल एक्सेसरी को स्टाइल नहीं करती हूँ। और अब जो मैं आपको अपनी लास्ट में वॉचेस दिखा रही हूँ ये भी बहुत अच्छी सिंपल सी और एलिगेंट सी वॉचेस हैं और मेरे पास काफ़ी अरसे से हैं और ये लेदर के स्टेप्स हैं इनके दोनों के। इसमें से ये जो फर्स्ट मैं आपको दिखा रही हूँ ब्लू कलर की, इसका जो स्टेप है वो बहुत अच्छी और फ़ाइन क्वालिटी में लेदर स्टेप है और जो इसका डायल है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये थोड़ा हट के भी है। और इसी के साथ जो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वॉच दिखाने लगी हूँ वो ये ब्लैक कलर की वॉच है और इसका स्टेप भी लेदर का बहुत अच्छी और फ़ाइन क्वालिटी में बना हुआ है और इसका डायल भी स्क्वायर शेप में है जो कि पहना हुआ बहुत स्मार्ट लगता है। वैसे भी जो ब्लैक कलर वॉच होती है वो ऑलमोस्ट सारे ही कपड़ों के साथ चल जाती है। और ये थी मेरी छोटी सी wrist watch collection जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की और आपको बताया कि मैं इनको किस तरह से स्टाइल करती हूँ डिफरेंट ब्रेसलेट्स के साथ, चाहे वो चेन ब्रेसलेट्स हों या बैंगल ब्रेसलेट्स हों। और आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।